थाइवोई, PCOS, आर्थ्राइटिस जिसी प्राब्लम से तंग आ गए हो? सुचो अगर इसका असली करपे आप तो गत में चुपा हो. Let me explain how. Imagine करो, आपका गत लाइनिंग एक घर की डिवार जैसा है. अगर इस दिवार में क्राक्स आजाएं, तो पानी अंदर चला जाता है. और वही पानी और ज्यादा डामज करता है. क्राक्स को और भी बढ़ा देता है. तो अगर गत की लाइनिंग डामज हो जाए, टॉक्सिंज और बैक्टिरिया आपके गत पे खुल जाते हैं. यही शुरुवात होती है प्रॉनिक इशूस की. लेकिन गत लाइनिंग को रुपेर करना पॉसिबल है. एल्गुकमीन एक अमीन आसिड गत लाइनिंग को ठीक करता है. बोन ब्रॉक भी गत लाइनिंग को नाचरली स्ट्रॉंग बनाता है. एंटी इंट्रमेकल डायेट, प्रॉस्टर फूद्स और शुगर को अवोईड करके भी गत को हील कर सकते हैं. तो दोस्तों, यह तो सिरुफ शुरुवात है. अगली दिल में जाने कैसे गत पैक्टेरिया का इंबालन्स इंविनिटी को कमज़र कर सकता है. सुट्यों मिल्दिक